Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 7 फरवरी 2024 और 7 फरवरी 2024 से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी करंट अफेयर्स में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप करंट अफेयर्स से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजिली दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया? When was World Cancer Day celebrated recently? First option है 2 फरवरी को, सेकेंड ऑप्शन है 3 फरवरी को, थर्ड ऑप्शन है 4 फरवरी को या फोर्थ ऑप्शन है 5 फरवरी को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 4 फरवरी को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाते हैं। यह दिन कैंसर के बारे में जागरूकता बढ़ाने और इसकी रोकथाम और उपचार को प्रोत्साहित करने के लिए मनाया जाता है। और इस बार की थीम है दोस्तों close the care gap, everyone deserve access to cancer care. क्या है दोस्तों इसकी थीम, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। कोई भी डे की दोस्तों थीम मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है और एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछी जाती है, तो इसको हमेशा एक से दो बार पढ़िएगा। तो इस बार की थीम है close the care gap, everyone deserves access to cancer care. इसकी शुरुआत 4 फरवरी 2000 से पेरिस में न्यू मिलेनियम के लिए कैंसर के खिलाफ विश्व शिखर सम्मेलन में हुआ था। और ये किसके द्वारा किया गया था? अंतर्राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण संघ के द्वारा। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस 7 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाते हैं और राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस 7 नवंबर को मनाते हैं। इसीलिए दोनों पॉइंट नोट डाउन कर दिए हैं कि दोस्तों आप लोग कंफ्यूज ना हो। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में भारत सरकार ने किसको भारत रत्न से सम्मानित करने की घोषणा की है? Recently who was announced to be honoured with Bharat Ratna by the government of India. First option है लाल कृष्ण आडवाणी जी को, सेकेंड ऑप्शन है कर्पूरी ठाकुर जी को, थर्ड ऑप्शन है उपर्युक्त दोनों, या फोर्थ ऑप्शन है मोहन भागवत। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, both of the above. यानी कि दोस्तों लाल कृष्ण आडवाणी जी और कर्पूरी ठाकुर जी, इन दोनों को यह अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत सरकार ने लाल कृष्ण आडवाणी को देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित करने की घोषणा की है। भारतीय राजनीति के सबसे प्रमुख शख्सियतों में से एक और बीजेपी के दिग्गज नेता रहे लाल कृष्ण आडवाणी को देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया जाएगा। भारत के उप प्रधानमंत्री रह चुके लाल कृष्ण आडवाणी जी की जन्म 8 नवंबर 1927 को कराची में हुआ था। ये भारत के गृह मंत्री तथा अन्य महत्वपूर्ण मंत्रालयों के मंत्री रह चुके हैं। 1990 में उनकी रथ यात्रा भारतीय राजनीति में एक महत्वपूर्ण मोड़ थी, जिसने राष्ट्रीय विमर्श को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित किया और एक प्रमुख राजनीतिक ताकत के रूप में भाजपा के उदय में योगदान दिया है। इससे पहले राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत रत्न दिए जाने की घोषणा की गई थी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने इस्तीफा दिया है? Recently the governor of which state Banwari Lal Purohit resigned. First option है पंजाब, सेकेंड ऑप्शन है हरियाणा, थर्ड ऑप्शन है तमिलनाडु, फोर्थ ऑप्शन है केरल। बताइएगा दोस्तों, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने इस्तीफा दिया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, पंजाब राज्य के राज्यपाल। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं।
बनवारी लाल पुरोहित ने पंजाब के राज्यपाल तथा चंडीगढ़ के प्रशासक पद से इस्तीफा दिया। बनवारी लाल पुरोहित ने 2021 में पंजाब के उनतीसवें राज्यपाल तथा चंडीगढ़ के सोलहवें प्रशासक के रूप में शपथ ली थी। वह तीन बार लोकसभा सांसद रहे हैं और मध्य भारत के सबसे पुराने अंग्रेजी अखबार द हितवाद के मैनेजिंग एडिटर भी रह चुके हैं। बनवारी लाल पुरोहित इससे पहले तमिलनाडु, असम और मेघालय के भी राज्यपाल रह चुके हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, फरवरी 2024 में वित्त मंत्रालय में मुख्य सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? Who was appointed chief adviser in the finance ministry in February 2024? First option है संजीव खन्ना, सेकंड ऑप्शन है धीरज सिंह ठाकुर, थर्ड ऑप्शन है जगत कोटेचा, फोर्थ ऑप्शन है पवन कुमार। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Pawan Kumar ji. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देखते हैं। कैबिनेट की नियुक्ति समिति में पवन कुमार को वित्त मंत्रालय में मुख्य सलाहकार नियुक्त किया गया। पवन कुमार ने एक दो दो हज़ार चौबीस को यानी कि दोस्तों एक फरवरी 2024 को लेवल 17 में वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग के मुख्य सलाहकार के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है। पवन कुमार भारतीय लेखा सेवा के उन्नीस सौ बानवे बैच के अधिकारी हैं। कार्यभार संभालने से पहले श्री पवन कुमार अतिरिक्त मुख्य सलाहकार का प्रभार संभाल रहे थे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में हरियाणा में सूरजकुंड मेला का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? Which edition of Surajkund Mela was organised in Haryana recently? First option है पैंतीसवा, सेकंड ऑप्शन है छत्तीसवा, थर्ड ऑप्शन है सैंतीसवा या फोर्थ ऑप्शन है अड़तीसवा। बताइएगा दोस्तों, हाल ही में हरियाणा में सूरजकुंड मेला का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी थर्टी सेवेंथ। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। हरियाणा के फरीदाबाद में सैंतीसवां सूरजकुंड मेला 2024 शुरू हुआ।
इसका आयोजन 2 फरवरी से 18 फरवरी 2024 तक चलेगा। यह सूरजकुंड मेला ग्राउंड फरीदाबाद हरियाणा में शुरू हुआ है और इसकी थीम स्टेट है गुजरात। उद्घाटन करता है इसके राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी। गुजरात इससे पहले उन्नीस सौ सत्तानवे में थीम राज्य के रूप में चुना गया था। 2023 संस्करण में मेले में आठ राज्यों को थीम राज्य के रूप में दिखाया गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, बजट 2024 में शीर्ष भारतीय सहायता प्राप्तकर्ता के रूप में अग्रणी देश कौन सा बना है? Which country become the top Indian aid recipient in budget 2024 या 2024? फर्स्ट ऑप्शन है बांग्लादेश, सेकंड ऑप्शन है श्रीलंका, थर्ड ऑप्शन है नेपाल या फोर्थ ऑप्शन है भूटान। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी भूटान। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अंतरिम बजट 2024-25 में भूटान शीर्ष भारतीय सहायता प्राप्तकर्ता देश बना है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने भूटान को भारतीय सहायता का प्राथमिक लाभार्थी बताया, जिसे दो लाख अड़तीस हजार नौ सौ सत्तानवे करोड़ रुपए मिले। इसके बाद मालदीव को सात सौ सत्तर दशमलव नौ जीरो करोड़ रुपए मिले। भारत सरकार ने वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए विदेशी सरकारों को अनुमानित अनुदान और ऋण कुल पाँच लाख छाछठ हजार सात सौ छप्पन करोड़ रुपए रखा है। 2023-24 के संशोधित अनुमान के अनुसार भारत सरकार ने विदेशी सरकारों को छह लाख चौवन हजार एक सौ उन्यासी करोड़ रुपए प्रदान किए, जिसमें अनुदान के रूप में चार लाख बानवे हजार सात सौ तैंतालीस करोड़ रुपए और ऋण के रूप में सोलह सौ चौदह दशमलव तीन छह करोड़ शामिल थे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने बच्चों की बहाली और स्वदेश वापसी के लिए कौन से पोर्टल का अनावरण किया? Which portal was recently unveiled by the Ministry of Women and Child Development for the restoration and repatriation of children? First option है track child portal, second option है घर पोर्टल, थर्ड ऑप्शन है उपर्युक्त दोनों या फोर्थ ऑप्शन है होम पोर्टल।
बताइएगा फ्रेंड्स, हाल ही में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने बच्चों की बहाली और स्वदेश वापसी के लिए कौन से पोर्टल का अनावरण किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, उपर्युक्त दोनों। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। महिला एवं विकास मंत्रालय ने ट्रैक चाइल्ड पोर्टल और घर पोर्टल लॉन्च किया। ट्रैक चाइल्ड पोर्टल, ये पोर्टल देश भर में लापता और पाए गए बच्चों का नज़र रखने के लिए एक एकीकृत केंद्र के रूप में कार्य करता है। घर पोर्टल, ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसे किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अनुसार बच्चों की बहाली और प्रत्यावर्तन की सुविधा के लिए डिजाइन किया गया है। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं स्मृति जुबेर ईरानी। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, यूपीआई सुविधा शुरू करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बना है? Which become the first European country to launch UPI facility? First option है ब्रिटेन, सेकंड ऑप्शन है फ्रांस, थर्ड ऑप्शन है जर्मनी या फोर्थ ऑप्शन है इटली। बताइएगा फ्रेंड्स, यूपीआई सुविधा शुरू करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बना है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, फ्रांस बना है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। फ्रांस यूपीआई सुविधा शुरू करने वाला पहला यूरोपीय देश बना है। 2 फरवरी को भारतीय दूतावास ने फ्रांस में पेरिस की एफिल टावर पर यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को औपचारिक रूप से लॉन्च किया। अब लोग यूपीआई के जरिए एफिल टावर की टिकट बुक कर सकेंगे। 25 जनवरी को फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो जयपुर पहुंचे थे, जिस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें यूपीआई पेमेंट डिजिटल सिस्टम के बारे में जानकारी दी थी। National payment corporation of India और फ्रांस की लाइरा कलेक्ट ने यूपीआई को लागू करने का समझौता किया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में नागेश ट्रॉफी 2023-24 किसने जीता है? Who won the Nagesh trophy 2023 to 2024 recently? First option है कर्नाटक, सेकंड ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, थर्ड ऑप्शन है हरियाणा या फोर्थ ऑप्शन है मध्य प्रदेश।
बताइएगा दोस्तों, हाल ही में नागेश ट्रॉफी 2023-24 किसने जीता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, कर्नाटक ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। कर्नाटक ने आंध्र प्रदेश को हराकर नागेश ट्रॉफी जीती है। नागेश ट्रॉफी पुरुषों के राष्ट्रीय दृष्टिबाधित टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट होता है। नागपुर में आयोजित फाइनल में कर्नाटक ने आंध्र प्रदेश को 9 विकेट से हराया। विजेता टीम को पुरस्कार राशि एक लाख चार हजार रुपये दी गई। प्लेयर ऑफ द सीरीज पुरस्कार सुनील रमेश जी को मिला है, ये कर्नाटक के हैं। नागेश ट्रॉफी भारतीय दृष्टिबाधित क्रिकेट एसोसिएशन के संस्थापक अध्यक्ष और विकलांग के लिए समर्थन ट्रस्ट के संस्थापक ट्रस्टी स्वर्गीय एसपी नागेश की स्मृति में आयोजित की जाती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किसने digital media editor journalist association Maharashtra की ओर से महागौरव 2024 पुरस्कार प्राप्त किया है? Who recently received the Mahagaurav 2024 award from the Digital Media Editor Journalist Association Maharashtra? First option है निखिल वाघ जी ने, सेकेंड ऑप्शन है अनुभव सिन्हा जी ने, थर्ड ऑप्शन है पुंडलिक के बडुगरी जी ने, या फोर्थ ऑप्शन है विकास कुमार जी ने। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A, Nikhil Wagh ji ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। निखिल मुकुंद बाग को महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने महागौरव 2024 पुरस्कार से सम्मानित किया। यह किसके द्वारा दिया गया दोस्तों? Digital media editor journalist association Maharashtra के द्वारा। निखिल मुकुंद वाघ वर्तमान में रक्षा मंत्रालय के तहत गोवा शिपयार्ड लिमिटेड में जनसंपर्क अधिकारी के रूप में कार्यरत हैं। ये विशेष पुरस्कार जनसंपर्क क्षेत्र में उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया गया। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों ने बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों, सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।